सो वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का डेली न्यूज़ अपडेट्स की सीरीज में। बेसिक नॉलेज के साथ साथ फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण रहने वाला है। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इसकी पीडीएफ आप Telegram से डाउनलोड कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज की अपडेट क्या कहती है। दोस्तों, एक कहावत है कि अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। इस वक्त ये कहावत मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू पर ठीक ठाक बैठती है। मुइज्जू के मालदीव नाम के खेत को चीन नाम की चिड़िया पूरी तरीके से चुग गई है। देखिए, हाल ही में खबर आई थी कि चीन ने मालदीव को जितना भी पैसा कर्जे के रूप में दिया था वो सारा ब्याज समेत चाइना अब मालदीव से वापस चाहता है। बड़े बुजुर्ग कह के गए हैं कि अपने जीवन की गलतियों से सीखना चाहिए, पर उससे ज़्यादा जरूरी ये है कि दूसरे जो गलती कर रहे हैं अपने आस पड़ोस वाले, उससे भी समय रहते हमको कुछ सीख लेना चाहिए ताकि उनके जीवन में उससे जो समस्या उत्पन्न हुई है वो हमारे जीवन में ना हो। पर बड़े बुजुर्गों की बातें बच्चों को अक्सर समझ में नहीं आती है और बाद में फिर उनको इसका अंजाम भुगतना पड़ता है। ठीक ऐसा ही कुछ मालदीव के इस नादान बच्चे के साथ हुआ है। इसको चीन पर अंधविश्वास हो गया था। ये चीन को अपना सबसे बड़ा हितैषी समझने लगा था। अरे भाई साहब, आप एक देश के राष्ट्रपति है, आपको अपने आसपास देख लेना चाहिए कि जिसे आप अपना खास दोस्त समझ रहे हैं उसका इतिहास क्या है, उसने अपने पुराने दोस्तों के साथ क्या किया है, मुसीबत में उनका साथ दिया है या फिर उनकी मुसीबतें बढ़ाकर उनको और बर्बाद कर दिया है। पाकिस्तान और श्रीलंका तो इसके ताजे ताजे उदाहरण थे, पर खैर कोई नहीं, शायद अब इन भाईजान को अक्कल आ जाए। दोस्तों, रिपोर्ट के अनुसार मालदीव पर तीन अरब अमेरिकी डॉलर का चाइना का कर्ज है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि मालदीव के ऊपर टोटल जो बाहरी कर्ज है ऑल ओवर वो है 4.038 बिलियन अमेरिकी डॉलर। इसमें तीन बिलियन यूएस डॉलर तो मात्र उसे चाइना को चुकाना है। और एक नज़र अगर इसकी जीडीपी पर हम डालें तो मैं आपको बता दूं कि फिलहाल मालदीव की जीडीपी लगभग 6.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर की है, जिसमें से आधा दुनिया का कर्जा है, उसमें से भी आधा से ज़्यादा चाइना से लिया हुआ है। और मजे की बात यह है कि मालदीव का सबसे अच्छा दोस्त अब अपना पैसा ब्याज सहित उससे वापस चाहता है। अब इसमें कितनी सच्चाई है ये तो समय आने पर पता चलेगा, क्योंकि ये कोई ऑफिशियली न्यूज़ नहीं है, बस ये एक अखबार की हाईलाइट थी जो कि मैंने आपको बताई है। लेकिन अगर ये सच है तो सच में मालदीव पूरी तरीके से बर्बाद हो चुका है, क्योंकि मालदीव को अब कोई कर्ज देना नहीं जाता। तो अब यहाँ पे सवाल ये उठता है कि अब मुइज्जू करेंगे क्या? भारत को तो इसने अपना दुश्मन समझ रखा है। इसके अलावा हम ये भी जानते हैं कि आईएमएफ ने, यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, मतलब कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने हाल ही में मालदीव को चेताया था कि अगर इसने चीन से कर्जा लेना बंद नहीं किया तो इसकी हालत भी वही होगी जो कि श्रीलंका और पाकिस्तान की हुई है। वैसे अब जानकारी ये आई है कि वैसे ये पता नहीं कितनी सच है, क्योंकि अभी इसके बारे में जैसा कि हमने आपको बताया कि ज़्यादा कहीं पे नहीं बताया गया है। पर एक न्यूज अपडेट के मुताबिक फ्रेंड्स, भारत विरोधी मालदीव के कट्टरपंथी हसन कुरुसी ने अब मालदीव को बचाने के लिए भारतीयों से तत्काल वित्तीय मदद की मांग की है। सोशल मीडिया पर इस आदमी ने यह कहा है कि मालदीव की हालत बहुत खराब है, अगर भारतीय लोग मदद करें तो मालदीव बच सकता है। और इतना ही नहीं, इस आदमी ने एक बैंक अकाउंट नंबर भी दिया है कि इस पर दान करो। ये मालदीव की सरकार के सरकारी नंबर है। अच्छा, नंबर क्या है ये भी आप देख लो। हसन ने मालदीव सरकार के पब्लिक बैंक अकाउंट नंबर जो है two two zero three zero one इसको शेयर किया है।
और इसमें दान देने की अपील की है। हालांकि परफॉर्म इंडिया इस अकाउंट की पुष्टि नहीं करता है, लेकिन जो भी हो, सोशल मीडिया पर मालदीव की अर्थव्यवस्था का काफ़ी मजाक उड़ाया जा रहा है। फ्रेंड्स, जब से प्रधानमंत्री मोदी ने लक्षद्वीप से अपनी फोटो सोशल मीडिया पर शेयर की है, तब से ही मालदीव में टूरिस्ट आने कम हो गए हैं। और हम जानते हैं कि इस देश की अर्थव्यवस्था सीधे सीधे पर्यटन पर निर्भर करती है। अब एक तरफ तो इस पर चीन का कर्जा है और दूसरी तरफ यहाँ पर पर्यटक आना बंद हो गए हैं, यानी कि पूरी तरीके से मालदीव की अर्थव्यवस्था डामाडोल हो चुकी है। और दूसरी तरफ मालदीव वाकई चीन के जाल में पूरी तरीके से फंस चुका है। अब देखते हैं कि आगे क्या होता है। भारत की मदद को तो पहले ही मुइज्जू नापसंद कर चुके हैं, चाहे वो डोर्नियर विमान हो या फिर ध्रुव हेलीकॉप्टर, जो कि भारत ने मालदीव के लोगों की मेडिकल सुविधा के लिए वहां पर भेजे हुए थे। इन पर पहले ही मुइज्जू ने प्रतिबंध लगाया हुआ है। इसके अलावा भारत के जो सैनिक वहां पर इनके संचालन के लिए उपस्थित थे, मुइज्जू उनको भी भारत वापस भेजना चाहते हैं और कुछ समय में इंडिया वापस लौट भी आएंगे। उनकी जगह भारत की टेक्निकल टीम वो जगह लेगी। तो इसके बारे में भी हमने एक वीडियो में काफ़ी अच्छे से बताया हुआ है, आप ये वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर या ऊपर आई बटन से देख सकते हो। दोस्तों, मुइज्जू की बेवकूफ़ी कहो या फिर इसे नादानी कहो, उसके फैसले से यहाँ की जनता काफ़ी परेशान है। आए दिन यहाँ से खबरें आती है कि कोई इसके प्रतिबंध के चलते मेडिकल असुविधा के कारण मर गया, तो कभी खबर आती है कि इसकी वजह से भारतीयों ने यहाँ पर आना बंद कर दिया और इसलिए पर्यटकों पर आश्रित चालीस हजार परिवारों के यहाँ पर भूखे मरने की नौबत आ गई। इसके अलावा चीन के जिस bri project से ये मालदीव जुड़ा हुआ है, उसके चलते भी मुइज्जू की यहाँ पर काफ़ी निंदा की जा रही है। दोस्तों, जनवरी 2023 में जब से मुइज्जू चीन की यात्रा करके आए हैं, तब से इस इंसान के सुर बदल गए हैं। ये सिर्फ भारत के विपरीत ही बातें कर रहा है। अब इसके बारे में हमने पहले ही काफ़ी वीडियो अपलोड कर दिए हैं, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन सभी के लिंक डाल देता हूं, तो आप वहां से आप ये सारे वीडियो देख सकते हो। चलिए आज के वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर लीजिए, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इससे रिलेटेड आप अपने विचार comment बॉक्स में साझा कर सकते हो। चलिए wish you all the very best, thank you so much.